आपका गंजापन बीच बीच में है, यानी कि आजू बाजू बाल तो हैं लेकिन बीच बीच से थोड़े थोड़े बाल चले गए हैं और आपका लुक्स पूरा खराब हो चुका है। नमस्कार दोस्तों, welcome to hair transplant India. अगर वैसा गंजापन है तब भी आपका अच्छा वाला Hair Transplant और एक परमानेंट रिजल्ट आपको मिलेगा। आज के वीडियो में मैं आपको एक रिजल्ट दिखाने वाला हूं, वो जबरदस्त। जैसे मैंने कहा कि अगर आपकी कंडीशन कुछ इस तरीके से है, अगर आपके भी सामने से बाल थोड़े थोड़े हैं, पीछे बाल थोड़े थोड़े हैं, लेकिन आजू बाजू नहीं है, बीच में चले गए हैं, तो इसमें घबराने और डरने की बात नहीं होती है। दोस्तों अगर इस कंडीशन में आपका है तो बिल्कुल आप निश्चिंत हो जाओ। इस कंडीशन को हम रिफिलिंग केस कहते हैं दोस्तों, क्योंकि ऑलरेडी आजू बाजू बाल होते हैं और उनके बीच में ग्राफ्टिंग करना होता है। ये आसान नहीं होता, हर क्लिनिक वाले इसे नहीं कर पाते क्योंकि इसके लिए एक्सपीरियंस की ज़रूरत होती है, अनुभव की ज़रूरत होती है, क्योंकि आपके आजू बाजू ऑलरेडी बाल है, एग्जिस्टिंग ग्राफ्ट है, जिसे डैमेज या ख़राब ना करते हुए उनके बीच में ग्राफ्टिंग करनी है। तो कुछ इस तरीके से हमने ग्राफ्टिंग की और जो हाफ पोर्शन था वो पूरा कवर अप किया, क्योंकि ऊपर के बाल थोड़े थोड़े चले गए थे, बीच में गायब हो चुके थे, तो हमने पूरा सोचा कि हाफ पूरा कवर कर देते हैं जिससे डेंसिटी अच्छी मिले इनको और रिजल्ट भी ऑसम मिले। रिजल्ट तो ऑसम मिला ही मिला है, जो आगे आप देखेंगे। दोस्तों बेफिक्र हो जाइए, निश्चिंत हो जाइए। अगर आप बहुत सारे पैसे अपने तेल के ऊपर, फेनेस्ट्राइड के ऊपर, मेनोक्सिडिल के ऊपर या फिर किसी भी ऐसे प्रोडक्ट के ऊपर आप खर्च कर चुके हो जो सिर्फ आप एडवर्टाइजमेंट देख कर गए हैं, तो बिल्कुल आज ही स्टॉप हो जाइए, क्योंकि एक ही ऑप्शन है Hair Transplant, जिससे आपके बाल वापस आ सकते हैं। भाई मैंने भी आज से छह साल सात साल पहले करवाया था। क्यों? क्योंकि मैंने भी बहुत सारे प्रोडक्ट यूज करके देख लिए थे, कुछ हासिल नहीं होता। तो फाइनली बढ़ते हैं रिजल्ट की तरफ और रिजल्ट मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ इस तरीके से। देख सकते हैं कि भाई खुद ही अपने हाथों से कंघी करके आपको दिखा रहे हैं और इन्होंने खुद हमको वीडियो भेजा है आप तक पहुंचाने के लिए। Thank you so much sir कि आपने इतना अच्छा मदद किया हमारे भाइयों के लिए। दोस्तों अगर आपको भी ऐसा अच्छा रिजल्ट चाहिए, ऐसा जबरदस्त रिजल्ट चाहिए, तो आपको देर नहीं करनी चाहिए, आज ही स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल कर लेना चाहिए। डेंसिटी की बात करें तो जो आप सामने देख रहे हैं वो नेचुरल डेंसिटी है, कोई पीआरपी नहीं, कोई <clears throat> कोई पीआरपी नहीं, कोई मेडिसिन नहीं, कोई एक्स्ट्रा खर्चे नहीं, कोई भी आपको दिक्कत और परेशानी नहीं। साथ ही साथ बताऊं तो दोस्तों कंपैरिजन कर लीजिए, बहुत ज्यादा डिफरेंस है पहले और बाद में।
क्योंकि एक अच्छा रिजल्ट आपको तभी मिल सकता है जब आप एक अच्छा Hair Transplant करवाते हैं। या रिफिलिंग केस हो, या आप पूरा गंजेपन के शिकार हो, या थोड़े गंजेपन के शिकार हो, उसके लिए हम बैठे हैं। आपको कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी, इसकी गारंटी है दोस्तों। बाकी आपको बिल्कुल कैसा लगा ये जो आज का रिजल्ट है मुझे आप कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि ये कुछ ही महीनों का रिजल्ट है, बहुत ज़्यादा नहीं है। आपको बताऊं तो कुछ ही महीनों का रिजल्ट है और बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट है। मुझे तो पर्सनली बहुत पसंद आया है। I hope कि आपको भी ये रिजल्ट पसंद आएगा। फिर से बता दूं कि कोई पीआरपी नहीं, कोई मेडिसिन नहीं, कोई एक्स्ट्रा खर्चे नहीं, सिर्फ और सिर्फ नेचुरल रिजल्ट। उन्नीस रुपये पर ग्राफ्ट के हिसाब से इनको चार्जेस लगा था। और क्लिनिक है जो कि secure hair transplant clinic Pune Maharashtra में, जहां आपको रहना, खाना, मेडिसिन, ये सारी चीज़ें फ्री मिलती हैं, उसके लिए कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। फालतू लोगों के चक्कर में मत आइए, नेचुरल करवाइए Hair Transplant और अपनी लाइफ को चेंज कीजिए। Thank you so much.